नमस्कार आप देख रहे हैं जनभावना टाइम साथ मैं हूँ अंकिता आरक्षिन बचाओ लोग तंत्र बचाओ आंदोलन करेगी सांसद संजे सिंग ने ट्वीट किया है कि नगर निकाय चुनाव में पिछड़ा वर्ग आरक्षिन में बीजोपी सरकार के द्वारा की गई हेरा फेरी के खलाफ दो जनवरी को आम आदमी पार्टी पूरे यूपी में आरक्षिन बचाओ लोग तंत्र बचाओ आंदोलन करेगी यूपी के सभी जिलों में होगा ये आंदोलन मंगलवार को हाई कोट के फैसले पर आम आदमी पार्टी के नेता और राच्य सभा सांसत संजा सिंग बीजोपी पर आरूप लगाते हुए उन्होंने कहा था कि बीजोपी पिछडों की विरोथी है नगर निकाय के चुनाव में पिछडों का हक मारने के लिए जान बूचकर आरक्षन कराया गया मीजोपी सरकार बिना OBC आरक्षन के चुनाव करवाना चाहती है संजा सिंग ने सीम योगी पर निशाना साधते हुए कहा कि सही सर्वे कराकर OBC आरक्षन दो फिर चुनाव कराओ वरना सडकों पर आंदोलन होगा आपको बता दे कि लहाबाद उचने आयाले की लखनों पीछ ने मंगलवार को उत्तप्रदेश सरकार की नगर निकाई चुनाव समध्धी मसौदा अधिसूशना को रद करते हुए राजे में बिना OBC आरक्षन के नगर निकाई चुनाव कराने का आदेश दिया था साथी पीठ ने राजे सरकार और राजे चुनाव आयों को आदेश दिया कि पिछड़ा वर्ग की सीटों को समाने करते हुए इस्थानी निकाई चुनाव को 31 जनवरी 2023 तक संपन करा लिया जाए न्याय मूर्थी, देवेंटर कुमार उपाध्याय और न्याय मूर्थी सौरब लवानिया की खंटपीट ने यादिश दिया था इस पैसले से प्रदेश में शेहरी इस्थानी निकाई चुनाव कराने का रास्ता साफ हो गया था हाला कि उत्तर प्रदेश सरकार ने इस मामले में बयान जाली करते हुए कहा कि संविधान की अनुसार OBC को आरक्षिन दिया जाएगा इसके लिए कानूनी विचार किया जा रहा है और अगर जरूरत पड़ी तो सरकार सुप्रीम कोड भी मामले को ले कर जाएगी इस खबर पर आपकी क्याराय है जरूर बताइए देश दुनिया की तमाम खबरों को विस्ता से जाने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.thejbt.com को लॉगएन कर सकते हैं जुड़े रहिए जनभावना टाइम्स के साथ नमस्कार